आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। इससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। ममता बनर्जी के मंत्री के घर ED की रेड, घोटाले से कनेक्शन आए सामने, आठ ठिकानों को खंगाल रही एजेंसी। राजस्थान विधानसभा चुनाव के बीच ED का बड़ा एक्शन, सीएम गहलोत के बेटे वैभव को किया तलब। राजकुमार राव मतदाताओं को दिखाए गए सही राह, चुनाव आयोग ने दी बड़ी जिम्मेदारी। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। ममता बनर्जी के मंत्री के घर ED की रेड, घोटाले से कनेक्शन आया सामने, आठ ठिकानों को खंगाल रही एजेंसी। जी हां, कोलकाता में पश्चिम बंगाल के वन मंत्री और पूर्व खाद्य मंत्री ज्योति प्रिया मलिक के आवास पर प्रवर्तन निदेशालय यानी ED ने गुरुवार को छापा मारा है। मंत्री ज्योति प्रिया मल्लिक का नाम पश्चिम बंगाल राशन वितरण घोटाला मामले में सामने आया है। ED राशन घोटाला मामले में काफी पहले से जांच कर रही। राशन घोटाला जब हुआ उस समय ज्योति प्रिया मलिक खाद्य मंत्री का कार्यभार संभाल रहे थे। मंत्री के आठ ठिकानों पर ED की छापेमारी। ED सूत्रों के अनुसार राशन घोटाले मामले में मंत्री ज्योतिप्रिया मलिक का नाम बकीबुर रहमान की गिरफ्तारी के बाद सामने आया है। ED ने गुरुवार की सुबह करीब साढ़े छह बजे सॉल्ट लेक के बीसी ब्लॉक में स्थित ज्योतिप्रिया मलिक के दोनों घर यानी बीसी 244 और बीसी 245 पर पहुंच गई। ED ने ज्योतिप्रिया मल्लिक के घर के अलावा नागेर बाजार में स्थित उनके असिस्टेंट अमित के फ्लैट पर भी पहुंचे और छापेमारी शुरू कर दी। ED के अधिकारियों ने गुरुवार को सुबह कुल आठ बजे जगह पर तलाशी अभियान चलाया। ED मंत्री ज्योतिप्रिया और बिजनेसमैन बकीबुर के बीच संबंध की भी जांच कर रही है। राशन घोटाले मामले में बकीबुर गिरफ्तार। जी हां, बता दें कि राशन घोटाला मामले में ED ने पिछले बुधवार को कोलकाता में स्थित बकीबुर की खैगाली कैखाली फ्लैट पर छापा मारा था। ED सूत्रों के अनुसार बकीबुर के फ्लैट से सरकारी दफ्तरों की सौ से ज्यादा मुहर मिली थी। इसके साथ ही खाद्य आपूर्ति से संबंधित विभिन्न सरकारी संस्थानों के 109 टिकट बरामद किए हैं। बकीबुर के फ्लैट में ED ने साढ़े तिरपन घंटे तलाशी की थी। तलाशी के बाद ED ने बकीबुर से 11 घंटे पूछताछ की और शनिवार सुबह उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। प्रारंभिक जांच से पता चलता है कि बकीबुर की विभिन्न कंपनियों में 50 करोड़ रुपए से ज्यादा का निवेश किया गया है। बकीबुर के कई घोटाले रिपोर्ट्स और बार है। इसके अलावा उसकी कई चावल मिले भी है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। राजस्थान विधानसभा चुनाव के बीच ED का बड़ा एक्शन, सीएम गहलोत के बेटे वैभव को किया तलब। जी हां, राजस्थान विधानसभा चुनाव के बीच प्रवर्तन निदेशालय ने बड़ी कार्रवाई की है। ED ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत को समन भेजा है। ED ने पूछताछ के लिए एफईएस M A के तहत वैभव गहलोत को कल का समन दिया। जानकारी के अनुसार ईडी ने वैभव गहलोत को विदेशी मुद्रा प्रबंध अधिनियम एफ ई एम ए के तहत समन भेजा है। सीएम गहलोत ने बोला हमला। जी हाँ, इसी बीच ईडी के इस समन के बाद मुख्यमंत्री गहलोत ने बड़ा हमला बोला है। उन्होंने एजेंसी के इस कार्रवाई को राजनीतिक साजिश करार दिया है। उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा, दिनांक 25 अक्टूबर राजस्थान की महिलाओं के लिए कांग्रेस की गारंटियां लॉन्च, वही दिनांक 26 दस तेईस राजस्थान कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के यहाँ ईडी की रेड। मेरे बेटे वैभव गहलोत को ईडी में हाजिर होने का समन। अब आप समझ सकते हैं जो मैं कहता आ रहा हूँ कि राजस्थान के अंदर ईडी की रेड रोज इसलिए होती है क्योंकि भाजपा ये नहीं चाहती है कि राजस्थान में महिलाओं को, किसानों को, गरीबों को कांग्रेस द्वारा दी जा रही गारंटियों का लाभ मिल सके। पेपर लीक मामले में कई कांग्रेस नेताओं के यहाँ छापे। जी हाँ, बता दें कि ईडी आज सुबह से ही कार्य कांग्रेस नेताओं के यहाँ पेपर लीक मामले में छापेमारी कर रही है। ईडी की एक टीम सबसे पहले आज सुबह कांग्रेस पार्टी प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के घर पहुंची। इसके साथ ही दौसा जिले के महावा में भी ओम प्रकाश हुडला के यहाँ ईडी पहुंची। बता दें कि ओम प्रकाश हुडला कांग्रेस से प्रत्याशी है। इसके अलावा सीकर में गोविंद डोटासरा के घर पर और कलाम कोचिंग पर भी ईडी की टीम पहुंची। इसके अलावा महावा विधायक विधायक ओम प्रकाश हुडला के पेट्रोल पंप पर ईडी की टीम ने छापा मारा है। ये पेट्रोल पंप पर विधायक ने अपना अस्थायी निवास बनाया हुआ है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। राजकुमार राव मतदाताओं को दिखाए गए सही राह, चुनाव आयोग ने दी बड़ी जिम्मेदारी। जी हाँ, भारत में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, वही एक दो नहीं बल्कि पांच राज्यों में। इससे ठीक पहले चुनाव आयोग कई घोषणाएं कर रहा है। विधानसभा चुनाव से पहले bollywood स्टार एक्टर राजकुमार राव को चुनाव आयोग के ने एक बड़ा जिम्मा सौंपा है। एक्टर को नेशनल आइकॉन बनाया है। इसकी आधिकारिक घोषणा आयोग द्वारा आज यानी गुरुवार को की है। तेलंगाना, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और मिजोरम वन नवंबर में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। इस चुनाव के नतीजे तीन दिसंबर को आ जाएंगे। क्या है नेशनल आइकॉन? जी हाँ, नेशनल आइकॉन का काम चुनाव से पहले मतदाताओं को जागरूक करना होता है। इनका प्रयास होता है कि लोगों को जागरूक करके वोटिंग परफॉर्मेंस बढ़ाया जाए। याद दिला दें, राजकुमार राव से पहले चुनाव आयोग ने इसी साल अगस्त में पूर्व क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को अपना नेशनल आइकॉन बनाया था। दरअसल दो हज़ार चौबीस में लोकसभा चुनाव होने से ऐसे में चुनाव आयोग ज्यादा से ज्यादा लोग लोगों को मतदान के लिए प्रेरित करना चाहते हैं। इस बार चुनाव आयोग का फोकस युवाओं पर सबसे ज्यादा है। कुछ इस तरह से राजकुमार राव लोगों को करेंगे जागरूक। जी हाँ, चुनाव आयोग जब किसी फिल्म या क्रिकेटर से जुड़ी हस्ती को नेशनल आइकॉन बनाता है तो वो उस सेलिब्रिटी से एक समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर कराता है। इसके तहत सेलिब्रिटी के तीन सालों के लिए पाबंद होता है और उसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हो या हो रहे कैंपेन और अन्य कार्यकर्ताओं में भाग लेकर मतदाताओं को जागरूक करना होता है ताकि वो ज्यादा से ज्यादा संख्या में मतदान केंद्र पहुंचकर मतदान करें। अब ठीक इसी तरह से राजकुमार राव भी लोगों को जागरूक करते नजर आ रहे हैं। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराओगे आपका रूबरू। तब तक देखते रहिए MNS न्यूज नेटवर्क। मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।